Stop loss trail एक रामबाण इलाज है जो कि आपके एकदम मतलब लॉस होने से आपको एकदम बचाएगा, ठीक है। पहली बात हम लेते हैं stop loss. Stop loss trail क्या होता है उसको पहले बेसिक एजुकेशन सीखेंगे, फिर सीखेंगे मेरी ट्रिक। एक नॉर्मल ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, जिससे कि आप हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होने वाले हैं इस वाली ट्रिक में, ठीक है, जो कि मैं फॉलो करता हूँ। एंड पर्सनल लेवल पे मैं बताऊँ तो मैंने इसी ट्रिक से जो है चार सौ परसेंट रिटर्न जो है Trident जैसे शेयर में निकाले हैं। यकीन नहीं दिखा देता हूँ पहले, बट उससे पहले Disclaimer पढ़ लो भाई। तो ये देख सकते हो Trident जैसा शेयर मेरे पास था एंड आप लोग को भी मैंने दिलवाया था, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो फोर हंड्रेड फाइव परसेंट, ठीक है। दो ट्रिक्स आती हैं stop loss ट्रेलिंग में, ठीक है, दोनों की दोनों ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो यार देखो मेरी पहली एजुकेशनल वीडियो, तो थोड़ा सा सपोर्ट करना भाई को, ठीक है। अच्छी लगी तो बताना कमेंट सेक्शन में कि हाँ भाई वीडियो बढ़िया थी, नहीं भी लगेगी तो भी कोई दिक्कत नहीं, कमेंट सेक्शन में बता देना कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, ठीक है। फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना अवकाश किए हुए। और गाइस तो देखो अभी एक एग्जांपल के साथ समझेंगे, ठीक है। मैंने टाटा पावर दिया था आपको, यहाँ पे देख सकते हो I just know about Tata power करके मैंने बताया था आपको कि इतने इतने पे ले रहा हूँ। एंड उसके बाद जो है यहाँ पे जैसे टारगेट हिट होगा एस एल टेल करना। फिर मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, ये देखो टाटा पावर टेन परसेंट डन, ठीक है। जैसे उसमें दस परसेंट हमारा रिटर्न मिल गया, एक हज़ार रुपये हमें मिल चुके थे, हमने अच्छे खासे लगाए थे यहाँ पे ग्यारह हज़ार। तो उसके बाद मैंने क्या लिखा हुआ, शॉर्ट टर्म वाले बुक प्रॉफिट्स या फिर ट्रेल एसएल, ठीक है। तो इसी का मतलब आज हम सीखने के लिए आए हैं। तो गाइस ये आपके लिए मैंने प्यार सा Telegram Channel बनाया जो कि फिलहाल तो फ्री है, बाद में इसको पेड कर दिया जाएगा। तो आपके लिए एक ऑफर है कि इन केस आज आप इस चैनल को ज्वाइन कर लेते हैं तो लाइफ टाइम आपके लिए चैनल फ्री हो जाएगा। कुछ नहीं करना है आपको Vizu Stock Market Telegram पर जाकर सर्च करना है, जैसी कॉल्स आपने देखी वही सब मिलता है, ठीक है। बारह हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं, फटाफट से ज्वाइन कर लो, इन केस मिस ना हो जाए आपसे, ठीक है। अब चलते हैं चार्ट पे, बट उससे पहले यार एक ब्लैंक स्क्रीन में मैं समझाने की कोशिश करता हूँ बोलते किसको है stop loss trail, ठीक है। अब जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि भैया दस परसेंट हमने कमा लिया है, अब इसको stop loss trail करो, ठीक है। Stop loss trail का मतलब क्या होता है, फॉर एग्जांपल, ठीक है, एग्जांपल लो, अभी कोई है सौ रुपये का शेयर, ठीक है, हमने जो उसको सौ रुपये पे खरीद रखा है, नब्बे रुपये पे हमारा क्या है एस एल, एस एल क्या होता है stop loss, ठीक है, stop loss का शॉर्ट फॉर्म एस एल, और एक सौ दस का है हमारा टारगेट, ठीक है। अब यहाँ पे दो केस होते हैं, ठीक है, हम दो केस पकड़ेंगे, ठीक है, अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ आपको, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे देखो दो केसेस हैं। एक केस क्या है कि हमने सौ रुपये पे खरीदा है ये स्टॉक और वो ऊपर गया है, ये है हमारा एक सौ दस का लेवल यहाँ पे, ठीक है। ये एक सौ दस नहीं जाके एक सौ नौ से पलट के नीचे आ गया और हमारा जो नब्बे रुपये का stop loss था यहाँ पे नब्बे रुपये का, इसको काट दिया इसने और हमारा stop loss से हम जो है ट्रेड से एग्जिट हो चुके हैं। तो अभी हम गए थे भैया एक सौ नौ तक का, बस एक रुपये की वजह से हम लोगों ने ये stop loss जो है हिट करवा लिया अपना, ठीक है। अब यहीं पे अगर हम stop loss trail बताएं तो इसमें क्या होता है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर टारगेट के बाद जो हम लोग stop loss चेंज करते रहते हैं अपना। अब कैसे समझो, देखो, ये हमारा सौ रुपये का स्टॉक, ठीक है, ये ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है और ये आ गया 105 पे। तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये जनरल स्ट्रेटजी है, ये मेरी ट्रिक नहीं है, मैं जनरल स्ट्रेटजी बता रहा हूँ कि stop loss trail बोलते किसको है, वो समझ में आ जाए आपको, ठीक है। तो यहाँ पे नाइन्टी रुपीज़ का हमारा stop loss था, ठीक है। अब ये पाँच रुपये ऊपर आ गया तो हमने अपना stop loss अब क्या कर लिया, नाइन्टी फाइव रुपीज़ का, ठीक है। अब ये ऊपर जा रहा है, एक एक रुपये ऊपर जा रहा है, हम एक एक रुपये जो है ऊपर बढ़ाते जा रहे हैं अपना, ठीक है। या तो ये स्ट्रेटजी फॉलो करो। कई लोग क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे एक सौ पाँच रुपये आ गया, हम लोग का stop loss आ जाएगा कॉस्ट पे, ठीक है। एक एग्जाम्पल, ठीक है, ये मैंने दिया आपको सेकंड एग्जाम्पल, ये फर्स्ट एग्जाम्पल। अब आते हैं हमारे थर्ड एग्जाम्पल पे। थर्ड एग्जाम्पल क्या है, यही हमारा स्टॉक है सौ रुपये का, ठीक है। अब ये जैसे एक सौ पाँच रुपये के टारगेट पे गया, ठीक है, हम लोगों ने क्या किया, नब्बे रुपये से हटा के stop loss अपना कॉस्ट पे ले आए। हमने सौ रुपये का stop loss रख लिया कि भाई अब तो भैया एक बार पॉजिटिव में आ गई है ट्रेड, अब तो इस ट्रेड से मैं नेगेटिव में निकलूंगा ही नहीं, ठीक है। तो हम लोग सौ रुपये पे ले आए अपना stop loss. अभी एक सौ छः रुपये हुआ, हमने stop loss अपना एक सौ एक कर लिया। ये एक सौ सात रुपये हुआ, हमने अपना टारगेट, हमने अपना stop loss एक सौ दो रुपये कर लिया। अब ऐसे ऐसे करते करते ये एक सौ आठ हो गया, हमारा stop loss एक सौ तीन हो गया, ये एक सौ नौ रुपये हो गया, हमारा stop loss एक सौ चार रुपये हो चुका है, ठीक है। अब मान लो वो एक सौ नौ रुपये से यहाँ से पलट भी जाता है, तो हम लोग कितने पे एग्जिट कर रहे हैं, हमारा stop loss क्या हो चुका था, एक सौ चार रुपये, ठीक है। समझे, तीन केस दिए मैंने, तीनों के तीनों आपको समझ आए। तो अब यहाँ पे हमारा फाइनल केस में हमने क्या किया, हम अल्टीमेटली पॉजिटिव में निकले। जहाँ पे हम फर्स्ट केस में stop loss मतलब कि लॉस में निकल रहे थे अपना stop loss सेट करवा के, वहीं पे यहाँ पे हमने इतने बढ़िया ट्रेड मारी कि भैया यहाँ पे हमारा trailing stop loss भी हिट हुआ और साथ साथ हम प्रॉफिट में भी निकले, ठीक है। तो समझे आप लोग stop loss किसको बोलते हैं। तो फिर से ब्लैंक स्क्रीन करते हैं। देखो stop loss ये है, इसको ऊपर लेके जा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप, इसको ऊपर लेके जा रहे हैं stop loss को, इसी को बोलते हैं ट्रेल करना। ट्रेल करना मतलब कि देखो ट्रेल का आप अगर इंग्लिश में जो है मीनिंग देखेंगे, रास्ता बोलते हैं, ठीक है। अगर आप हिंदी वर्ड सर्च करेंगे ट्रेल का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, रास्ता, ठीक है, मतलब ये रास्ता बनाना, रास्ता, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, हमारा रास्ते तो बन रहा है, stop loss ऊपर लेके जाना है हम, ये एक पाथ ही तो है, रास्ते तो बन रहा है। तो धीरे धीरे हम जो शिफ्ट कर रहे हैं ऊपर को चीज़ें, इसी को हम लोग बोलते हैं trailing, stop loss ट्रेलिंग, ठीक है, समझ आ गया। अब लेते हैं टाटा पावर के एग्जाम्पल को एंड चलते हैं चार्ट पे प्रैक्टिकल। बट उससे पहले देखो Zomato की वीडियो ऑलरेडी अपलोड है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एंड Paytm Irctc की वीडियो ऑलरेडी अपलोड है। एंड नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए, किस शेयर पे चाहिए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, जिसके ऊपर ज़्यादा लाइक्स आ गए उसकी अगली वीडियो बन जाएगी। तो गाइस यहाँ पे अब आ गए हम प्रैक्टिकल पैटर्न पे एंड ये हमारा डेली चार्ट पैटर्न, ठीक है। यहाँ पे इंडिकेटर इंडिकेटर लगे हैं, उनको आप एक बार को इग्नोर कर सकते हैं। मैं धीरे धीरे करके डिटेल में आपको जो एजुकेशन वीडियोस के रूप में बताता रहूँगा चीज़ें, ठीक है। फिलहाल आप इंडिकेटर्स को इग्नोर करिए, आपको हमें सीखना है stop loss trail क्या होता है, ठीक है। तो आप जगह वो स्टार्टिंग मैंने आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाया था Telegram का, ठीक है, तो वही मैं उसी को जो है रिपीट करने वाला हूँ, ठीक है। तो हमारी बाइंग जो थी वो थी 226.5 पे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट आप मान के चलो दो दो छः, ठीक है, 225 के आसपास ओवरऑल ऐसा मान के चलो हमारी जो बाइंग थी वो 225 के आसपास थी और 10% हमारा हो चुका था 248 रुपीज़ के आसपास, ठीक है। तो 248 और ये डेट अगर आप चेक करना चाहें भैया कौन सी डेट थी, तो जनवरी 19 थी ये, ठीक है, 19 जनवरी। तो आप देख सकते हो ये वाला, ठीक है, ये जो ये वाली कैंडल बनी है, ये ग्रीन वाली कैंडल, ठीक है, ये हमारी जनवरी 19 की, क्लियर। तो यहाँ पे अब मैंने बताया कि stop loss हमें ट्रेल करना है, ठीक है। आप चाहो तो पहले से भी कर सकते थे stop loss trail, जैसे आपका 5% हो गया था। आपको करना क्या होता है, पिछले दिन का जो भी लो होता है वो आपका बन जाएगा stop loss, ठीक है। ऐसे करके आप ट्रेल करेंगे। अब जैसे मैंने यहाँ पे खरीदा, ठीक है, हमने कितने पे खरीदा, जैसे मैंने आपको बताया टू, याद रखो भैया 225 के आसपास, ठीक है, 225, ठीक है, 225 मैं निकाल लेता हूँ, कहाँ बन रहा है 225, ये 226 वाला लेवल, ये वाला एग्जैक्ट, ठीक है। तो ये रेड कैंडल के आसपास हमने इसको बाई किया था। अगले दिन यहाँ पे जो है अच्छा खासा नीचे भी गई थी, पॉजिटिव हो गया, ठीक है। हमारा stop loss हमने पहले डिफाइन किया होता। अब जैसे ही उसने हमें जो है 3-5% थोड़ा सा यहाँ तक आ गया, अब हम क्या करेंगे इसके बाद, ये देख सकते हो जैसे ये वाली कैंडल बनी, अब हम पिछले कैंडल का लो इसका stop loss बना देंगे, ठीक है। ये हमारा stop loss बन चुका है। अब ये कैंडल पार हो गई तो अब हमारी है ये वाली कैंडल, अब हम हमारा stop loss क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। ये stop loss अगर चेक करवाऊं मैं तो अब हमारा stop loss हो चुका है 235 का, ठीक है, जब हम इस कैंडल पे हैं। अब अगले दिन बना, अगले दिन ये वाली कैंडल बनी हुई है, तो अब हमारा stop loss क्या हो जाएगा, इस डे का लो, ठीक है, पिछले दिन का डे लो, ठीक है, ये वाला, ठीक है, ये क्या है 236, ठीक है। अब हम आए अगली वाली कैंडल पे, इस कैंडल पे, तो अब हमारा stop loss क्या हो जाएगा, पिछले दिन का लो, पिछले दिन का लो क्या है, ये वाला, ठीक है, ये क्या है 242, ठीक है। अब हम आए इस वाली कैंडल पे, अब हमारा stop loss क्या हो गया, ये पिछले दिन का लो, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो ये पिछले दिन का लो, ठीक है। अब हमारा यहाँ पे जो stop loss हिट हो गया, ठीक है, हम कितने पे निकले 244 पे। अगर हम ये वाला stop loss ट्रेलिंग फॉलो करते एंड तो अभी हम जो है इस वाली इतनी बड़ी गिरावट से बच चुके होते हैं, ठीक है। वो अलग बात है, यहाँ से ऊपर आ जाता है, ठीक है। अब stop loss का ट्रेल करने का सबसे बड़ा घाटा भी ये है, ठीक है। मैंने एक कॉलम बचाया था ना आपके लिए, ऐसे करके मैंने अभी ड्राइंग बनाई थी, तो तीन एग्जाम्पल दिए थे मैंने, 1 2 और 3। ये कॉलम मैंने छोड़ा था, वो जानबूझ के छोड़ा था। इसमें मैं बताने वाला हूँ कि stop loss ट्रेलिंग का घाटा क्या होता है, ठीक है। अब सुनो, stop loss ट्रेलिंग का घाटा क्या होता है। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो है stop loss ट्रेलिंग का वो यही है, ठीक है। अब देखो stop loss ट्रेलिंग का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज देखो होता क्या है जनरली, जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था उसी एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हैं अब दोबारा से, ठीक है। ये हमारा लेवल सौ रुपये का, ठीक है, ये हमारा लेवल एक सौ दस रुपये का, और ये हमारा stop loss जो हमने रखा होता है स्टार्टिंग में नब्बे रुपये का। अब वही सेम एग्जाम्पल है, ठीक है, यहाँ पे आ चुके हैं हम 108 पे, और थर्ड वाले एग्जाम्पल का याद करो stop loss से, देखो वीडियो नहीं समझ आए ना, एक बार दोबारा देख लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहो तो टू एक्स पे देख लेना। वैसे मैं इतना तेज बोलता हूँ आपको, जो है तेज इन द सेंस स्पीड में बोलता हूँ कि आपको कभी कभी स्लो करके भी देखना पड़ जाता है, ठीक है। तो मैं समझता हूँ इस चीज़ को, तो अगर पॉसिबल हो तो दोबारा देख लो इस वीडियो को, ठीक है। थर्ड एग्जांपल में यार याद रखो, चाहो तो कॉपी पेंसिल लेके बैठ जाओ प्लीज, एंड कॉपी पेंसिल पे नोट करते रहो कैसे करना होता है stop loss trail, ठीक है। अब देखो 108 का यहाँ पे लेवल आ चुका था हमारा। थर्ड एग्जाम्पल में क्या था stop loss, याद करो याद करो, नहीं याद पीछे वीडियो देख के आओ, जाओ वीडियो देख के आओ, मैंने क्या बताया था stop loss, ठीक है, मैंने बताया था एक सौ चार रुपये। क्या मैं गलत हूँ या सही हूँ, आप लोग नीचे कमेंट करके बताएंगे। थर्ड एग्जाम्पल हमारा stop loss trail करते करते कहाँ पे आ गया था, एक सौ चार आ गया था, कितना आया था बताओ मेरे को, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूँ एक सौ चार आ गया था, ठीक है। अगर मैं गलत हूँ तो बताओ कमेंट सेक्शन में, सही हूँ तो भी बताओ कमेंट सेक्शन में। देखो आपका रिस्पॉन्स आना जरूरी है, तभी ऐसी एजुकेशनल वीडियोस और बनेंगी, वरना मुझे भी कोई शौक नहीं है। मुझे पता है इस वीडियो में बहुत कम व्यूज़ आने वाले हैं, ठीक है। रेगुलर वीडियोज़ पे हमारे भी चल जाता है, टू के, थ्री के, फोर के व्यूज़ भी चल जाता है। आपने Zomato वाला वीडियो देख लिया, मैं इतना टाइम निकाल के जो आपके लिए ये बना रहा हूँ, तो प्लीज़ आप लोग का भी रिस्पॉन्स मुझे चाहिए। मुझे नहीं चाहिए कि भैया वीडियो पे हज़ार व्यूज़ आ जाए, मुझे नहीं चाहिए कि भैया आप वीडियो को लाइक करो, मुझे नहीं चाहिए आप लोग को जाके शेयर करो अपने दोस्तों को, तो मेरा सब्सक्राइब करवाओ चैनल, मुझे ये सब नहीं चाहिए। पर आप देख रहे हैं ना वीडियो, तो आपका रिस्पॉन्स चाहिए भैया मुझे, ठीक है। नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, आपका रिस्पॉन्स चाहिए मुझे। मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, बस आपका रिस्पॉन्स चाहिए भाई कि हाँ समझ में आ जाए आपको, ठीक है। तो हमारा एक सौ चार रुपये यहाँ पे stop loss हो चुका था, ठीक है। अब यहाँ पे एक सौ आठ रुपये आ चुका है हमारा, एंड एक सौ चार का हमारा stop loss, और अब ये नीचे गया, ठीक है, ये नीचे गया हमारा और एक सौ चार का हमारा stop loss खा गया। अब हम तो इस ट्रेड से एग्जिट हो चुके हैं, बट अगर हमने stop loss trail नहीं किया होता और stop loss हमारा जो नब्बे रुपये का था वही रखा होता, तो चलो ये स्टॉक थोड़ा सा नीचे भी आया, ठीक है, नाइन्टी टू रुपीज़ तक आया ये स्टॉक। और फर्स्ट केस में हमारा क्या था कि हमने stop loss लिया हुआ है, stop loss trail नहीं कर रहे, तो नब्बे रुपये का stop loss हमने लगा के छोड़ दिया, वो नाइन्टी टू से पलट गया ऊपर को। और इस बार पलटा तो वो ऐसा गया कि सीधे जो है एक सौ चालीस, एक सौ चालीस तक चला गया वो स्टॉक, क्योंकि मार्केट में रैली आ गई है एक्स वाई जेड के तहत जो है उस स्टॉक में बहुत अच्छी न्यूज़ आ गई है, कुछ ऐसा हो गया तो वो एक सौ चालीस भाग गया। अब हमारा अगर हमने stop loss trail किया होता तो हम एक सौ चार पे निकल गए होते, अब हमें मौका मिल रहा है एक सौ चालीस पे निकलने का, ठीक है, और हमारा stop loss भी हिट नहीं हुआ। तो ये है सबसे बड़ा डिसएडवांटेज हमारे प्यारे से stop loss ट्रेलिंग का। बट ये जो मैंने सिनेरियो दिया आपको, ये जो है मतलब दस में से दो तीन बार ही ऐसा होगा, मेजोरिटी ऑफ टाइम जो है stop loss trail ही आपको फायदा देगा। मैंने कहा ना एक्यूरेसी सबकी अलग है, तो stop loss ट्रेलिंग से जो आपका फायदा होगा that will be around seventy percent. आप मान के चलो कि दस अगर आप ट्रेड कर रहे हैं, दस में stop loss trail कर रहे हैं, तो सत्तर परसेंट टाइम आप सही जाएंगे, मतलब सात बार जो आपको फायदा होगा, बट तीन बार घाटा भी होगा, ठीक है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा लग रहा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लग रहा तो क्या ही कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके हमने stop loss trail करना है। अब मैंने यहाँ पे आपको stop loss ये वाले दिन पे आया ग्रीन कैंडल पे, ग्रीन कैंडल पे हमारा stop loss क्या है, पिछले दिन का लो, ठीक है, ये हमारा पिछले दिन का लो, एंड ये आगे चले गया, हमारी अगली कैंडल बन गई। तो अब हमारा जो क्या हो जाना चाहिए था यहाँ पे stop loss, इस कैंडल का low, that will be two three six, ठीक है। अब इस दिन पे आए हम, ठीक है, इस दिन पे आए तो हमारा कायदे से क्या होना चाहिए, इस डे का लो नहीं, हमें जो है मिनिमम पकड़ना होता है, ठीक है। ये stop loss ट्रेलिंग का अगला पहलू है। मैं जानबूझ के टाटा पावर दिया आपको ताकि आप दोनों सिनेरियो समझ जाओ। ऊपर जा रहे हैं तब तो आपको समझ आएगा कि पिछले दिन का लो पकड़ना है, बट क्या अगर ऐसा जिगजैग मूवमेंट है, कभी ऊपर कभी नीचे कभी ऊपर, तो कौन सा stop loss पकड़ना है? तो हमें वो वाला stop loss पकड़ना है जो लोएस्ट होगा stop loss पिछले पाँच दस दिन के अंदर, ठीक है। आप मिनिमम पकड़ सकते हैं, पाँच दिन का पकड़ लो, ठीक है। पाँच दिन में जो सबसे लोएस्ट जोन होगा आपका, वो होगा आपका stop loss. तो अभी कायदे से यहाँ पे stop loss क्या होना चाहिए हमारा, यही होना चाहिए। और अभी अगर trailing stop loss पे कोई है तो उसका trailing stop loss हिट नहीं हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ये शॉर्ट टर्म वालों के लिए कहानी थी। और ये सिर्फ काम आता है आपका ट्रेडिंग में। ऐसा नहीं है कि ट्रेडिंग में रख सकते हैं, आप चाहो तो पोजिशनल भी ले सकते हैं। जैसे कई लोग आठ दस महीने का ट्रेड लेते हैं, तो यहाँ पे मैंने वन डे का चार्ट पैटर्न ओपन किया है। आप यही चीज़ जो है वीक या मंथ पे कर लो, ये लो वीक पे कर लो आप लोग, ठीक है। आप वीक में देखोगे तो इस वीक आपने खरीदा स्टॉक, तो आपका stop loss क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 204। इस वीक में बढ़ गया वो, ठीक है। अब आए हम इस वाली वीक पे, इसमें क्या होगा, ये वाला हो जाएगा। ये उनके लिए जो आठ से दस महीने स्टॉक्स को होल्ड करते हैं, ठीक है। ये होता है पोजिशनल ट्रेड या फिर मीडियम टर्म टाइप ट्रेड आप बोल सकते हैं, ठीक है। जो इतना लंबा ट्रेड्स लेते हैं उनके लिए जो है वीक चार्ट पैटर्न पे देखना होता है आपको stop loss trail. देखो stop loss trail आप हर लेवल पे कर सकते हैं, वीकली में भी कर सकते हैं। अगर आप जो है दो तीन साल होल्ड कर सकते हैं किसी स्टॉक को, तो आप जो है मंथली चार्ट पैटर्न पे stop loss देखा करो, ठीक है। अगर आप मेरी तरह जो स्विंग खेलते हैं ज़्यादातर, ठीक है, तो जो ट्रेडिंग वाले हैं, स्विंग्स वाले हैं, वो लोग वन डे पे देखेंगे। अब कई लोग जो है इसी चीज़ को तीन घंटे या चार घंटे के भी टाइम फ्रेम पे देखते हैं, ठीक है। अब जो लोग इंट्राडे करते हैं, इंट्राडे वालों के लिए भी एक स्ट्रेटजी बता देता हूँ। देखो पंद्रह मिनट पे आता हूँ मैं, ठीक है, पंद्रह मिनट पे। मैंने अभी तक ये एग्जाम्पल नहीं देखा था, आपके सामने एग्जाम्पल लगाया मैंने पंद्रह मिनट का, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं पहले से कुछ प्रिपेयर करके आ रखा हूँ, <laughs> ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं अपने रूल्स बताऊंगा आपको, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे बाई कर लिया इस वाली कैंडल पे, इस वाली ग्रीन कैंडल पे, तो हमारा stop loss जो है पिछले पंद्रह मिनट का लो हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर हम इस कैंडल पे आए, हमारा stop loss जो है ये हो जाएगा। अब हम इस कैंडल पे आ चुके हैं, ठीक है। तो इस कैंडल में क्या होगा, अब आप लोग बताओ कमेंट सेक्शन में कि इस कैंडल पे, ठीक है, मैं इनके लो लो आपको चेक करवा देता हूँ, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। ये देखो इस कैंडल का लो है 245, इस कैंडल का लो है तो ये वाली कैंडल का, ठीक है, इस कैंडल का लो है 246, इस वाली कैंडल का लो है 248 और इस वाली कैंडल का लो आप बताओ ये है 248.8। अब मैं इस कैंडल पे खड़ा हूँ, ठीक है, इस कैंडल पे खड़ा हूँ एंड मेरे को बताओ मेरा stop loss क्या होना चाहिए, बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अभी चलो आपको नहीं पता चला होगा तो मैं बताता हूँ, यही हमारा लो होगा, ठीक है, पिछली कैंडल का, क्योंकि हम इंट्राडे कर रहे हैं और इंट्राडे में चीज़ें कैसी पलटती हैं आपको पता है। तो देखो stop loss ट्रेलिंग जो है बहुत ही यूनिक मेथड है, सब लोग अपनी तरफ से डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो मैंने बोल दिया वो पत्थर की लकीर हो गया, किसी एक्स वाई जेड बंदे ने बोल दिया वो पत्थर की लकीर हो गई stop loss ट्रेलिंग के लिए, नहीं।
आपको जैसे सही लगता है वैसे आप लोग stop loss trail कर सकते हैं, जितने टाइम फ्रेम पे आपको लगता है वैसे आप लोग stop loss trail कर सकते हैं। तो stop loss ट्रेलिंग का एक और फंड है, ठीक है। अब ये कॉम्प्लिकेटेड वर्जन में आ रहा हूँ मैं, एंड, uh, मैंने कहा था ना मैं लास्ट में अपनी ट्रिक देकर जाऊंगा, तो अब मेरी ट्रिक भी सुन लो, ठीक है। मैं जो यूज़ करता हूँ, मैं करता हूँ ट्रिक तीन घंटे पे, ठीक है। एंड stop loss ट्रेलिंग की ट्रिक मैं करता हूँ वॉल्यूम के साथ, क्योंकि देखो आपने देखा होगा जब भी मैं लिखता हूँ कि stop loss trail करना है तो 90% ऑफ टाइम आपको फायदा होता है। हाँ, 10% टाइम नहीं होता है, जैसे मैं Telegram में शेयर करता हूँ, और काफ़ी बार मैं लिखता हूँ कि बुक प्रॉफिट्स, ठीक है। आपने ये भी, अ, एक और दिखाई देता हूँ एग्जाम्पल। अब देखो जैसे मैंने ये शेयर दिया था आपको आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, ठीक है, इसमें मैंने क्या लिखा, ICICI Prudential short term target done, five percent done, personally booking profits. मैंने इसमें stop loss trail क्यों नहीं किया, ठीक है, ये भी आपको देखना चाहिए अब, ठीक है। इसका चार्ट खोलते हैं, ठीक है, जनवरी सत्रह पे आते हैं एंड आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का चार्ट खोलते हैं। तो ये देखो गाइस, यहाँ पे आ गया हूँ मैं, यहाँ पे वन डे का चार्ट पैटर्न खोलते हैं आपके सामने, ठीक है। एंड यहाँ पे आया हूँ मैं, ठीक है, मैंने यहाँ पे आपको लिखा कि भैया यहाँ पे जो है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में मैं परफेक्टली प्रॉफिट बुक कर रहा हूँ, ठीक है। एंड ये किस दिन लिखा मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको। तो ये देख सकते हो जनवरी सत्रह की ये बात है, ठीक है, जनवरी सत्रह पे आते हैं हम लोग, ठीक है, जनवरी सत्रह ये है। देखो यहाँ पे जो हम लोग आए जनवरी सत्रह पे, ठीक है, अब यहाँ पे ना सब चीज़ें आपकी काम आएंगी, जितनी भी आपकी टेक्निकल स्टडी है, ठीक है, सब कुछ आपको मैं दिमाग में घुसा के जाऊंगा आज। देखो यहाँ पे आए हम इस वाली कैंडल पे, मैंने यहाँ पे इसी कैंडल पे बोल दिया भैया प्रॉफिट बुक कर लो, ठीक है। इसके पीछे रीज़न जो है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे मैं जनवरी सत्रह पे आया, ठीक है, मैंने क्या बोला, मैं करता हूँ तीन घंटे पे ये काम, ठीक है, तीन घंटे पे। ये देखो भाई आपके सामने सब कुछ हो रहा है। यहाँ पे देखो ऊपर से रिजेक्शन आ रहा है, ठीक है, एंड यहाँ पे टू हंड्रेड ई एम ए की लाइन है। ऑब्वियसली ये दो सौ ई एम ए, अब ये नहीं बता रहा कि यहाँ पे दो सौ दिन का यहाँ पे ये चल रहा है। ऑब्वियसली ये जो पीछे दो सौ, दो सौ कैंडल्स हैं उनका जो एक एवरेजिंग बता रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ से जो है ये बार बार इससे रिजेक्शन हल्का हल्का फेस कर रहा है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो रिजेक्शन फेस कर रहा है और वॉल्यूम भी खत्म सा है, ऐसा नहीं कि ऊपर जाते समय वॉल्यूम बढ़ रहा हो। देखो मैंने कहा ना ट्रिक्स बहुत सारी हैं stop loss ट्रेलिंग की, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने वॉल्यूम भी साथ में मिक्स कर दिया है, साथ में कैंडल्स के भी पैटर्न मिक्स कर दिया है, साथ में मैंने ई एम ए भी मिक्स कर दी है चीज़ें, ठीक है। देखो आपको ये देखना पड़ेगा कि आप कितना समय दे सकते हैं stop loss सेलिंग में। अगर आपको कुछ नहीं समझना तो बस इतना समझ लो कि पिछले दिन का जो भी लो होगा वो होगा आपका stop loss, ठीक है। अगर थोड़ा सा हायर वर्जन पे जाना है, मुझे पता है ये एक बार हम आपको समझ नहीं आने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो है बन नहीं रहा था, रिजेक्शन आ रहा था, बार बार रिजेक्शन आ रहा था, तो मुझे जो है यहाँ पे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था। और साथ साथ में एक सबसे बड़ा पॉइंट यहाँ पे ये हो गया कि इस वाली कैंडल से इतना बड़ा रिजेक्शन आया टू हंड्रेड से, ठीक है, एंड वॉल्यूम के साथ आया रिजेक्शन। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो है थोड़ा बहुत यहाँ पे समझ गया था मैं, यहाँ पे गेम हो रहा है। एंड मैंने जो है आपको इसी दिन अपना बोल दिया कि फाइव परसेंट मिल चुका है तो प्रॉफिट बुक कर दो। देखो अब यहाँ पे एटलीस्ट फाइव परसेंट तो लेके जाएंगे, ठीक है। तीन परसेंट के बाद आप लोग stop loss सेलिंग स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैंने पर्सनली पाँच परसेंट के बाद करी थी क्योंकि I C I C truly safe share था, बट अगर कहीं पे आपको रिस्क लगता है ट्रेडिंग में तो आप लोग तीन परसेंट का टारगेट पहला रखेंगे, ठीक है, एंड उसके बाद कर देंगे stop loss सेलिंग स्टार्ट।
एटलीस्ट सेफ हो जाएंगे। तीन परसेंट के बाद आपका जो है ट्रेड नेगेटिव में नहीं जाना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि एक बार आपको तीन परसेंट मिल चुका है उसके बाद भी आप लॉस में काट रहे हैं सौदा, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये stop loss ट्रेलिंग का सबसे बड़ा जो है प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे जो अपना, अ, अ, कर दिया एग्जिट, मैंने यहाँ पे नहीं बोला कि stop loss trail करेंगे, हम लोगों ने सीधा बोला। एंड उसके बाद देखो क्या तबाही हुई है कि मैं मानता हूँ मेरी गलती हो गई एंड ये ऊपर चला गया, ठीक है। इतने ऊपर के लिए मैं इतनी बड़ी गिरावट नहीं सह सकता था, ठीक है। ये अगर मैं देखूँ तो ये ऑलमोस्ट शायद मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट पे आ गया होगा अब, ठीक है। जहाँ से मैंने खरीदा था मैंने पाँच परसेंट का टारगेट लिया था, तो ऑब्वियसली यहाँ से नीचे भी देखोगे तो पाँच परसेंट टूट भी चुका होगा। वो अलग बात है मार्केट गिर गई, मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ, बट यहाँ पे रिजेक्शन आ रहा था तो साफ दिख रही थी चीज़ें, ठीक है। ऐसे करके तीन घंटे पे वॉल्यूम के साथ मिक्स करके आप लोग stop loss trail देख सकते हैं। अब आते हैं अपने टाटा पावर पे दोबारा, ठीक है। एंड यहाँ पे मैंने क्या उन्नीस जनवरी की हम बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, उन्नीस जनवरी ये लो, ठीक है। तो उन्नीस जनवरी पे आए थे हमारी इस कैंडल पे जो मैंने stop loss ट्रेलिंग के लिए आपको कहा था, ठीक है। तो हमारा stop loss trail मैंने किस बेसिस पे बोला, क्योंकि देखो यहाँ पे थोड़ा सा मैं क्लियर दिखाने की कोशिश करता हूँ। आप देखो शेयर गिरा, ठीक है, वॉल्यूम आया, ठीक है, बट यहाँ पे हर बार जो है ये वॉल्यूम के साथ बढ़ रहा था, ठीक है, और जब गिर रहा था तो वॉल्यूम कम होता जा रहा था, ठीक है, ये गिर रहा था तो वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ा, पहली बार यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा तो हमें कॉशियस होना पड़ेगा। बट कैंडल बहुत बहुत ज़्यादा जालिम होती है, धोखेबाज होती है, तो एक कैंडल पे तो कभी कुछ काम मत करना। अगली कैंडल इतनी बड़ी कैंडल, इतनी रेड कैंडल, बट वॉल्यूम कम हो गया, ठीक है, वॉल्यूम डिक्रीज हो गया, जबकि, अ, कैंडल इतनी बड़ी बन गई। तो इंडिकेशन आया यहाँ से कि नहीं, यहाँ पे तो गेम हो रहा है, यहाँ पे कुछ नहीं करना हमें। और आगे देखो जैसे वो बढ़ा तो वॉल्यूम के साथ बढ़ गया, तो कॉन्फिडेंस डबल हो गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से एक और रेड कैंडल आई है, बट एक रेड कैंडल से हमें कोई फर्क पड़ता नहीं है, ठीक है। तो अभी के लिए कायदे से हम देखा जाए तो हमारा stop loss ट्रेलिंग के हिसाब से टू थ्री सिक्स जो हमारा stop loss होना चाहिए। और यहाँ पे जो इसको फिफ्टी ई एम ए का भी सपोर्ट मिल जाएगा। अब इस फिफ्टी ई एम ए का मतलब ये नहीं है कि भैया पिछले पचास दिनों का जो है यहाँ पे एवरेज लिया जा रहा है, यहाँ पे पिछली पचास कैंडल का एवरेज लिया जा रहा है, ठीक है, तीन घंटे के हिसाब से, ठीक है। तो ऐसे मिक्सअप करके थोड़ा सा वॉल्यूम के साथ आप देख सकते हैं कि कैसे जो है यहाँ पे काम हो रहा है। देखो प्राइस एंड एक्शन आप समझ गए, प्राइस एक्शन जिस दिन आप समझ गए ना उस दिन आपने टेक्निकल एनालिसिस का काम कर लिया है, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। एंड ये मेरी पहली एजुकेशन वीडियो थी जो मैंने यूट्यूब पे डाली है, एंड किसी को मैंने बताया, इतने प्यार से सिखाया है, and it's about twenty minutes. मुझे नहीं पता आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं, इनके साथ वीडियो को देख रहे होंगे तो कमेंट करके जरूर बताना क्या यार तेरी वीडियो अभी तक देख रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। मैं नहीं चाहता आप वीडियो को लाइक करो या सब्सक्राइब करो या शेयर करो, कुछ भी करो, मुझे कोई उससे मतलब नहीं है। मैंने बस अपने प्यार से जो है आप लोग के लिए बनी, बनाई है वीडियो, क्योंकि आप लोग के बहुत सारे डाउट्स थे, ठीक है। तो उन्हीं डाउट्स को क्लियर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। एंड अच्छी लगी हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लगी हो तो बता सकते हो कमेंट सेक्शन में क्या एक्स्ट्रा इसमें इंप्रूव किया जा सकता है, कि क्यों नहीं पसंद आई वीडियो, मैं काम करूँगा उस चीज़ पर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड पसंद आई हो एंड नीचे लिखना जरूर बताना, एंड अभी तक वीडियो देख रहे हो तो भी जरूर बताना, ठीक है। तो चलो आप रुकते हो वीडियो पे, तब तक के लिए बाय। ये हो संतोष ऑल एंड ओनली विशाल सुशील वगैरह बड़े टड़ा।